ये देखिए, ये बी.के.सी पुलिस थाने का PI है। कौन? कन्हैया लाल शिंदे। गाड़ी देखिए इसकी, लग्जरी, बड़ी गाड़ियों के साथ कई फ्लैट मुंबई में, करोड़ों की संपत्ति है। आय से अधिक संपत्ति की जांच होगी तो सच सामने आ जाएगा। इसने चौदह बेगुनाहों पर झूठी शिकायत पर 307 की एफआईआर दर्ज की है। झूठी शिकायत कैसे, सबूत के साथ समझिए। इसी भ्रष्ट अधिकारी का अदालत में दिया गया बयान देखिए। देखिए, पुरानी चोट पर नई चोट, रॉड से बड़ा घाव। इसके अलावा किसी अन्य को कोई गंभीर घाव नहीं, मगर चौदह बेगुनाहों पर 307 की एफआईआर। चलिए आगे सुनते हैं। इसने बयान में कहा है कि सुबह शिकायतकर्ता को रॉड से मारा और अभी देखिए सीसीटीवी फुटेज में कौन किसे मार रहा है। ये देखिए, सारिक आया डंडा हाथ में लेकर के उसने बदरुद्दीन को मारा। ये देखिए, ये इसमें सारिक हाथ में डंडा है, बदरुद्दीन स्कूटर पर बैठा है। सारिक के हाथ में डंडा, उसने बदरुद्दीन को मारा और अब देखिए एफआईआर किसने की, ये है सलीम। ये सलीम जो नेकर में है, इसने इसने एफआईआर दर्ज करी है। मतलब मार ये लोग हैं और उन्होंने ही एफआईआर दर्ज करी 176 की। ये आगे देखिए कैसे ये बदरुद्दीन को मार रहे हैं, पीछे से पकड़ के रखा है और सब लोग मार रहे हैं मिल करके। बदरुद्दीन अकेला है। देखिए आप लोग यहाँ पर साफ नजर आया, ये सलीम आ गया नेकर वाला, जो क्या बोलते हैं बरमूडा में है ना, इसी ने एफआईआर दर्ज करी है। इसने 176 की एफआईआर दर्ज करी, मतलब खुद ही मार रहे हो, खुद ही उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज कर रहे हैं। ये सब दिखाई दे रहा है आपको यहाँ सब। ये देखिए, वो उसका बदरुद्दीन का भतीजा और नासिर का बेटा है तालिब, उसको पकड़ के ले गए गए वहाँ पर कुर्ते वाला, उसको देखो मार रहे हैं उधर कोने में, उसको मार रहे हैं। इतने सारे लोग मिलके मार रहे हैं उसको, हैं। इधर बदरुद्दीन को ये पकड़ के रखा हुआ है। ये देखिए बाकी फिर से आ गए और फिर से इसको बदरुद्दीन को मारना शुरू कर दिया इन लोगों ने। वो लेडीज ये है उस, वो बचाने आई है, लेकिन देखो बदरुद्दीन को मारना शुरू कर दिया है। ये देखिए बदरुद्दीन की शर्ट फट गया है। ये देखिए पीछे से सलीम ने पकड़ा उसको, जिसने जिसने एफआईआर करी, मतलब जो हमला कर रहे हैं उन्होंने ही इसके ऊपर एफआईआर कर दी है। ये हालत है, ये हालत है। और ये सारी चीज़ें, ये पूरा सीसीटीवी फुटेज दिया गया था आईओ शिंदे को, सबको दिया गया है, उसके बावजूद ये एफआईआर हुई है और इसी का बेस लेकर दूसरी एफआईआर कर दी गई है इन लोगों की तरफ से। ये देखा, देखने की बात है कितना गुंडागर्दी हो रही है। कि जिन लोगों ने हमला किया था उसमें सलीम जो नेकर वाला था, उसकी तरफ से ये एफआईआर हो गई है।
176 एफआईआर नंबर है और ये तेईस तारीख की सुबह हुई है। इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। अभी आगे देखिए, ये तेईस तारीख की सुबह सात बजे एफआईआर की गई है। उसमें क्या कहा गया है कि रमज़ान मनियार ने रॉड से रॉड से मारा, रमज़ान मनियार ने रॉड से मारा, इसको रॉड है ना, रॉड का इस्तेमाल करके मारा, और बदरुद्दीन ने हाथों का इस्तेमाल करके हनीफ को मारा है, ऐसे कई लोगों को मारा। ये चीज़ें इन लोगों ने कही है। अभी आगे देखिए, इन्होंने अब ये सारिक, सारिक को आपने देखा होगा जो सबसे पहले बम्बू लेके आया था और मार रहा था, उसको देखा आपने, उसकी तरफ से ये एफआईआर है, एफआईआर नंबर है 180। क्या कहता है वो, सुबह सात बजे, सात बजे मुझे मारा, सुबह सात बजे, तेईस तारीख की सुबह सात बजे। और वो आपने सीसीटीवी फुटेज में देख लिया कि किसने किसको मारा, ये सब दिखाई दिया है आपको। अभी आज रात को फिर से जो एफआईआर हुई ये भी झूठी, पहले सुबह की झूठी थी, सुबह की झूठी क्यों? आपने पूरा सीसीटीवी फुटेज में देख लिया कि किस तरीके से ये लोग ही मार रहे हैं और इन्हीं के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी। मतलब 176 एक झूठी शिकायत पर एफआईआर दर्ज की गई है और ये सब सीसीटीवी फुटेज में है। अब शाम को ये देखिए, ये तेईस पाँच दो ट्वेंटी साढ़े सात बजे ये एफआईआर फिर से एक झूठी सारिक की तरफ से दर्ज होती है। और इसमें कितने लोगों के नाम डाले जाते हैं? इसमें छः लोगों के नाम डाले जाते हैं और उसके बाद भी लिखा जाता है बदरुद्दीन, रमजान, तालिब, हुसैन, आसिफ, झाकिर और अन्य, ये सब नाम ये मराठी में है, आप देखिए इन सब के नाम डाले गए इसके अंदर। अभी आगे देखिए, इसके अंदर आपको दिखाई देगा कि बदरुद्दीन ने दोकियाट रॉड से मारा। मतलब ये जो शिकायत करता है सारिक, सारिक जो शिकायत करता है वो कह रहा है कि मुझे रॉड से मारा, सोचिए। और दूसरे लोग जितने थे उनके पास पाइप, बाम्बू, कंठी, उससे मारा उन लोगों ने। ठीक, आगे देखिए, दो दिन के बाद फिर इसी सारिक ने एक नया सप्लीमेंट्री बयान दर्ज करवाया, उसकी एप्लीकेशन दी। अभी इसे समझिए, में वो क्या कहता है कि 23 तारीख की सुबह हम लोगों को मारा मनियार वगैरह ने। ये देखिए, ये सब लिखा हुआ है, किस किस के नाम, सबके नाम डाले हैं, सुबह के समय हम लोगों को मारा, ऐसा करके। और ये आपने तो देख ही लिया सीसीटीवी फुटेज में क्या है। अब ये देखिए आगे, फिर उसने क्या कहा है बयान में, उसने कहा है कि रात को साढ़े आठ, आठ से साढ़े आठ के दरमियान हमें इन सब लोगों ने चौपड़ से मारा। अभी देखिए, पहला बयान जो था वो कौन सा था? पहला बयान था इनका, वो उस बयान में ये कह रहे थे कि हमें रॉड से, जब ओरिजिनल बयान है one eighty twenty, F I number one eighty twenty, उसमें इन्होंने कहीं भी चौपर का जिक्र नहीं किया है। और उन्होंने वहाँ पर रॉड का जिक्र किया, लोहे की रॉड का इस्तेमाल करके मारा है और यहाँ पर चॉपर का इस्तेमाल। अब चॉपर और लोहे की रॉड में क्या कोई फ़र्क किसी को नज़र नहीं आता है? अभी आप ये देखिए, चॉपर पहले लोग बताएंगे, कंप्लेंट में पहले चॉपर का इस्तेमाल करेंगे और ये चॉपर का इस्तेमाल ऑफिसर ने कहीं भी नहीं किया, चॉपर से मारा ये कहीं भी नहीं किया। लेकिन ये जो अपना सारिक है, ये जो सप्लीमेंट्री बयान, मतलब सोच समझ कर फिर दो दिन के बाद बयान दे रहा है, उसमें क्या कह रहा है कि मेरे को चॉपर से मारा। अब यहाँ नीचे की दूसरी लाइन देखिए, नीचे से दूसरी लास्ट में क्या लिखा है, मुझे दस ग्यारह, मतलब बदरुद्दीन, क्या लिखा है, बदरुद्दीन व अन्य दस ग्यारह लोगों ने मारा, हमला किया, ये वर्ड लिखा हुआ है। अभी आगे देखिए, पहली मुख्य एफआईआर में इन्होंने छः लोगों के नाम दिए थे, छः लोगों के। अब यहाँ पर आगे देखिए, ये इस इस सप्लीमेंट्री बयान, जो सप्लीमेंट्री बयान लगाया है उसके अंदर वो आठ लोगों के नाम दे रहे हैं। इनके आठ लोगों के नाम देखिए, ये आठ लोगों के नाम दिए हैं, नासिर मनियार, भावना श्रेकर, फैशन, मोहसिन, सोहन, इन सब के नाम दिए उसने और कहा है कि इन आठ लोगों ने मुझे मारा। ये दूसरे नाम दिए, मतलब पहले नाम छः दिए थे और अभी आठ नाम, ये देखिए आठ नाम इसने अभी फिर से दिए हैं। अभी आप सोचिए, आठ नाम ये दिए, छः नाम पहले के दिए, चौदह नाम। अब ये चौदह नाम देने के बावजूद ये खुद कह रहा है कि मुझे कुल दस ग्यारह लोगों ने, मेरे अलावा दस ग्यारह लोगों ने मारा। ये देखिए आठ से साढ़े आठ बजे का ये समय देखिए कि मुझे बदरुद्दीन के अलावा, बदरुद्दीन मनियार व उनके साथी कितने, दस से ग्यारह, दस से ग्यारह साथी, मतलब कुल बारह साथी हो गए। यानी बारह साथियों ने मारा, इसने ये सप्लीमेंट्री बयान में दिया है। और पहले बोल रहे थे, पहले वाले बयान में ये लोग बीस पच्चीस, इसमें लिखा नहीं है, यानी कई लोगों ने मारा, उसमें छः लोगों के नाम डाले गए हैं। और यहाँ पर अभी क्या है, बारह लोगों ने मारा। अब नाम टोटल पहले छः दे दिए और अभी आठ नाम दे दिए, मतलब चौदह नाम। चौदह नाम मतलब दो नाम एक्स्ट्रा कैसे दे दिए, ये कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। ये सब बयान इनके पूरी तरह झूठे। पूरा मामला समझ में आ गया। देख लीजिए, ये ये ऑफिसर, भ्रष्ट ऑफिसर, एक नंबर का भ्रष्ट, इसको सीधे जेल जाना चाहिए, इसको बर्खास्त करना चाहिए। ये साफ नजर आ रहा है। जिस शिकायतकर्ता के द्वारा ये शिकायत एफआईआर दर्ज करवाई गई, दो दो एफआईआर, दोनों की दोनों झूठी, ओपन दिखाई दे रहा, सीसीटीवी फुटेज में दिखाई दे रहा किसको मारा जा रहा है, किसके ऊपर एफआईआर करी जा रही है, ये साफ दिखाई दे रहा है। सीसीटीवी फुटेज उसी दिन दे दिया गया था जिस दिन का ये मामला है, उसी दिन दे दिया गया था। लेकिन उसके बावजूद चौदह लोगों के ऊपर एफआईआर और एक को घसीट कर मारते हुए लेके गए थाने में।
ये ये है इसकी इसकी काबिलियत। क्यों? क्योंकि इसको भू-माफिया एचडीआईएल उस व्यक्ति से भरपूर पैसा मिल रहा है जो जेल में बंद है, जिसने हजारों लोगों का पैसा लूटा है, जिसने यस बैंक और पीएमसी बैंक को दिवालिया बनाया है, उस उस एचडीआईएल के लिए ये लोग काम कर रहे हैं, ये गुंडे और बदमाशों के लिए काम कर रहे हैं। और इसको समझने के लिए कि ये आदमी झूठा है, ये आदमी कितना भ्रष्ट है, इसको समझने के लिए सिर्फ इतना सा काम करना है, उस शिकायतकर्ता का एमआरआई निकालना है। उस शिकायतकर्ता का एमआरआई निकलेंगे तो मालूम पड़ जाएगा कि उसके ऊपर कितने, कितनी चोट आई है, कहाँ से आई है, कैसे आई है। साथ ही अगर थाने का जिस दिन का मामला है उस दिन की सीसीटीवी फुटेज निकाली जाए तो ये पता चलेगा कि जब वो दो बार थाने में आया था तो उस वक्त उसकी कंडीशन क्या थी, ये मालूम पड़ेगा। और वो अगर अस्पताल की, अस्पताल के सीसीटीवी फुटेज की, जब वो अस्पताल में इलाज कराने गया था उस वक्त की सीसीटीवी फुटेज निकाली जाएगी तो सच्चाई सामने आ जाएगी कि किस प्रकार से झूठा केस लगाया गया और चौदह बेगुनाहों को फंसाया गया है इसके अंदर। और, और इसके बाद इन लोगों का कॉल डिटेल निकाला जाए, इन लोगों का कॉल डिटेल इस ऑफिसर का, इस सारिक का, सलीम का और इ-, इनका पिछले तीन दिन का, मतलब तेईस तारीख की सुबह से छब्बीस तारीख तक का इनका कॉल डिटेल और मोबाइल लोकेशन निकाला जाए, सारी सच्चाई सामने आ जाएगी। सब कुछ आज की तारीख में मुमकिन है और उसके लिए ज़रूरत है हिम्म-, इसकी हिम्मत और काम करने की इंसानियत की और इंसाफ दिलाने की। हाँ, अगर ये सरकार, ये कानून कहता है कि ऐसे भ्रष्ट ऑफिसर तो यहाँ रहेंगे, ये लोग जो करना चाहे, जिसका खून करना चाहे, जिसको जैसा चाहे सजा देना चाहे, जिसको जैसे जेल में पहुंचाना चाहे, ये चल सकता है। ये अगर सरकार कहती है या कानून कहता है तो हम तैयार हैं, फिर हम, हम कुछ नहीं बोलेंगे। बोले ना, लिख करके बोले ये लोग आगे बढ़ करके। ये commissioner, additional commissioner Manoj Sharma को खुद आगे बढ़ के सोचना चाहिए कैसे उनका बी.के.सी पुलिस थाने का नाम खराब हो रहा है, उनका खुद का नाम खराब हो रहा है, मुंबई पुलिस का नाम खराब हो रहा है और समझ में नहीं आ रहा है। उसके बावजूद एक भ्रष्ट ऑफिसर को यहाँ पर बैठा के रखा हुआ है। चलिए आगे, अब आप लोगों को देखना है, आप लोगों की जब आवाज़ बनना है।